तो अलो फ्रेंड्स वेलकम वेक टो माई यूटूब चानल इद्रीशी बड़ने श्टोर तो कैसे आप सबी लोग उप्मीद करता हूं आप सबी लोग ठीक ठाक होंगे फलाहल यह जो है आज मैं लगाने वारा हूं इस एक अपने बड़े साइज के प्राउट को जैसे कि आपको दिखा जैता हूं उपर से और मैं आज इसको रिपोर्ट करने वाला हूं यह देखिए यह ब्रांचे जो है काफी पतली पतली सी लंबी लंबी सी जा रही है ना इसका भी सीक्रेट बताऊंगा मैं इसका सही नहीं है तो आप जो है इसको मुझे कंफर्म करा तो यह देखिएगा यह फिलहाल मैं आपको बताऊं यह वाला जो है यह पतले पतले लंबे लंबे जा रहा है ना इनको धूप नहीं लगए यह चाहिए अधार जगाम कहीं रखके बढ़ाए गए हैं यह प्लांट और यही कारण रहता है कि इनकी जो है ग्रोथ हो जाती है इनके अंदर जो दमदारी होती है वो धूप लगने के बाद ही आता है जैसे इंसान के अंदर कैलशियम की कम हो जाता है विटामीन डी जैसे पॉलते हैं तो यह त्टोरी का है यह सिक के ब्ला 커피 हो गयान तो जैसे कि यह तो हम इसके जो छेद हैं यह मैंने नर्सरी पॉट लिया ब्लैक वाला बारा इंच का इसके साथ ही यह गंबला जो मिट्टी को ताट उटागा वह वह और यह मेरी जो प्राणी राइस हस्क जो मैं लेता हूं वह यह और यह गोबर की सड़ी हुई खाद है मेर वर्मी Gross नहीं लिया हूं मैंने और बाकी मिट्टी के अंदर लूंगानी में किसी भी कि मक्तिया आया को यह फृया है चलगा नहीं रहा हुए इसलिग हमें वह मार्वार दूडा क्यम हूने ये पी के चंद दाने हैं ज्यादा नहीं कि साइज बड़ा है गमले का और ये रहा हमारा नीम की खल है जो की किटाड़ू वैक्टिरिया को मारने के काम आता है फिलाहल मैं इसमें से थोड़ा डिये पी दाने दर को कम कर देता हूं क्योंकि एक गमली के सबसे थोड़ा से ज्य कीची और है अगर थोड़ा प्लांट भी छोटा होता तो इसके आप दाने और कम लेते प्लांट और अच्छा होता तो और ज्यादा ले सकते तो कोई प्राबलम की बात में यह है वाम शक्ति से बोलते हैं इसके अंदर दिखा दूने क्या क्या होता है यह मेरा वाम शक्ति कीची आगे क्या लिखा हुआ है इंप्रूब जो है टूट बगारा के लिए काफी अच्छा होता और पार्टी जो है मैंने कुछ नहीं लिया है इसे मिला लूगा और मेरा एक फर्ट्लेजर और रखा हुआ यह लील गाह की बोलते हैं वह मगर मैं इसको नहीं लूगा क्यो बड़ा हाट सी हो रही है पर कोई नहीं थोड़ी सी ले लेता हूं यह बहुत अच्छा फर्ट्लेजर का स्रोथ है जो की जंगल में मिल जाती है हेरन का जो होता यह मल यह वो है तो यह देखिएगा इस तरीके से आप इसको भी इसे ताजा भी डालेंगे तो कोई परेशान रहा करके दिखाता हूं और यह देखिएगा फिलहाल इसको निकालना कैसे है गुलाब को फिलहाल यह वाला मैं सोच रहा हूं कि इस तरीके से यहां से फ़ाड़ गूं कि फ़ाड़ने में ही बेतरी है मैं लालच करूंगा अगर इसके बैक का तो प्लांट महेंगा भी कॉस प्लाल यह वाला जो में लेकर आया हूं और यह देखिएगा इस तरीके से आप इसको निकाल लिएगा यह भी धर्विंदर वाई तोलत के सामने ही नहीं नरसरी खोली है अभी गारी इनकी रिसेंटली उत्री है लगवाद दो तीन दोन हुए है और उस गारी में इनका यह सब्सक्राइब भी आया है बड़ा साइस का तो इस तरीके से हमें इस कट्र को यहां से हटा ले रहा है और अगर नहीं हट रही है तो आप उसमें जो है जबरजस्ती ना करें क्योंकि रूट जो है फिर दिक्कत करेंगी यह देखिए यह दुवारा से जो है छोटे कमले में पहले लगा हुआ था फिकर इन्हों ने बड़ी इतरी में लगाया है ज़साथ से इसका यह टेखिए इसका जो बना हुआ है यह मिति हैं अंदर है यह बाद में दुवारा से झूसरी मित्टी है जिसमें उने बाद में गुलाब को लगाया है कोई रिसेंटली जो है नई ग्रोथ नहीं हुई है क्योंकि इसकी वाइट रूट देखने का जो मकसद होता है वह यही संकेत देता है कि इसकी नई ग्रोथ स्टराइब होई है तो इसी तरीके से आपको भी ध्यान लखना आधा फिलाल को हम मिलना लेता हूं तो ये मिडिया इमने लिए कर लिया फारख लीए जो थोड़ा मोटा मोटा है गोबर जो हमारा गवरी अधिक अधिक भीछski है तो कोई नहीं फिनाल इसको हम जो है कवर कर लेते हैं सबसे पहले और कवर करने के बाद आपको देहां एक रखना है कि जिस तरीके में कर रहा हूं ना यह थोड़ी ची दरार जरूर दिखना चाहिए और इस तरीके से उपर से ऐसे लगाते हैं तो और ज्यादे बहतर रहेगा आख और अच्छर जचast देगा का इस तरीके से लगाना है तकि जो है पाणीजरों निकल जाए और पाणी भी रू करतूब भी मसला ठीक नहीं है और पानी अगर तो अभी मसला ठीक तो इस उसाफ से आपको लगाना होते हैं कि छेद को ज्षाइजा को आद Saturday ऑं sa में लगा लेनी हैं ये देखियेगा और यहां से तरल जो हए खुली रहेगी और जार सी बात है थोड़ہ-थोड़ा येख होना बहूर जरूरिये फिल्हाव इसको मैं अब मिठीत देता हॉं और जो मेरा मोटा मोटा है उसको मैं जो है कि पिःओसेदर मैं और मैं हर बार कुछ नपकुछ डाल देता हूं ये तो बिल्कुल ही भेगा गल चुपा है फिल्हाल ये भुंटे का जो अपर कवरादा है तो यह देखेगा और बाकी मेरे गुलाब और भी लगे हुए हैं वो भी सारे इसी तरीके के मीडिया के अंदर लगा हूए है और यह देखिएगा यहां तक हमने इसको कम्प्लीट कर लिया है अब यह मैं दिखाता हूँ आपको इस वाले अपने गुलाब को रख करके यह मैंने और जो निकाले यह सबसे पहले एक्षी बहुत ज़रूरी जान रखनी है कि उसके यह देखिएगा यह बहुत उपर जा रहा है तो मुझे इसकीमक्क तको करना पड़ेगी अगर आप क्lorks लेवल ऊपर जा रहा है तो मित्टी कम कर लिब अब इसका लेविन बिल्कुल ही बैलेंस है यह देखिएगा यह हमेशा मैं आपको बताता हूं कि इसकी लेविल से ग्राफ्टिंग एरिये के लेविल से और इसकी किनारी बिल्कुल एकदम बना करके रखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा तो यही आपको करना है और यह देखिएगा मैं बाकी इसका जो है भर लेता हूं उसको मिट्की से जो मैंने तयार की है मिडिया अपनी और माशाला से मुझे लगता है मैंने बिल्कुल परफेक्ट एकदम मीडिया तयार की है क्योंकि बिनन मापक्के बिनना पे हुए और पूरी ही हो गई है मेरे खयाल से कम ना पड़े मुझे सकी बस थोड इसी परवह है पर इतनी से कोई फरक नहीं पढ़ने वाला इतना है मेरा काम चल जाएगा तो यह देखिएगा यह हमारा पौधा लगकर हो गया है एक्दम तयार अभी इसमें सिर्फ एक्षी जोर रह गई है तो मैं पाई डालूँगा इसमें कभी माफ़ों यह देखिएग क्योंकि इसकी जो मेरे पास जगा तो है नहीं और बाकी क्योंकि यही एक जगा बाकी रह गई है जहां पर मैं यह प्लांटों को लॉड़ बदल करता रहता हूं तो चलिए मैं पानी तो यह देखिएगा मैं इसका ड्रेनिस सिस्टम भी आपको दखा ही देता हूं इस मीडि भी है बाकी मैं आपको इंसल्द दबर बतला एक ना एक दिन जो है इसका जो है पूरा कम्प्लीट अपने जो गार्डन में तयार हो जागा यह वस्कानली हो गए मैं आप इसके बाद जो है कोई भी गुलाब नहीं लगाना दिल क्या करा जा मानता नहीं है अब नरसरी अदमी है हमारे गप भाई विचा रहे बो अभी तो थोड़ा सा फैमली प्रावलम में हैं और बाकी हमारे गाले भाई भी माशालला बहुत शौकिन और जाहिद भाई भी हमारे बहुत ही शौकिया है तो दोस्तों यह वीडियो देखाए अब यह केमरमें नीचे को दखाए यहां से देखें इसका पानी जो है यह देखें निकल करके बाहर आ गया है लिप तक हमने बात कि आप से तब तक इसका पानी निकल करके बाहर आ चुका है तो वीडियो अगर अच्छा आप वीडियो को लाक्षा है ज़रू करें मिलते नेक्स वीडियो में तब तक करें उस